नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में खोदे जाएंगे एक लाख कुएं, पंचायतों में लगेगी 60 इंच की एलईडी टीवी। ग्रामीण विकास विभाग मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि गर्मी से निपटने के लिए राज्य सरकार ने Jharkhand के विभिन्न जिलों में एक लाख कुएं खुदवाने का निर्णय लिया है। इसके लिए प्रति कुआं पचास हजार रुपये ग्रामीण विकास विभाग से उपलब्ध कराए जाएंगे। मजदूरी मद की राशि का भुगतान मनरेगा से होगा। गुरुवार को यहां परिसदन में पत्रकारों से बातचीत में कहा है कि प्रत्येक पंचायत में प्रज्ञा केंद्र खोलने का निर्णय राज्य सरकार ने लिया है। वहीं प्रत्येक पंचायत में 60 इंच का एलईडी टीवी लगेगा। टीवी के माध्यम से ग्रामीणों को विकास व कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार ने अब पंचायत स्तर पर जमीन म्यूटेशन को मंजूरी दे दी है। इस काम के लिए सप्ताह में कम से कम एक दिन राजस्व कर्मचारी पंचायत भवन में बैठेंगे। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि सरकार का प्रयास है कि किसी भी पंचायत से 30 से 35 मिनट के भीतर वहां के ग्रामीण ब्लॉक मुख्यालय पहुंच सकेंगे। होली में एक सौ उनचालीस करोड़ की शराब पी गए Jharkhand के लोग। Jharkhand में इस वर्ष की होली शराबियों के नाम रही। बता दें, होली के मौके पर Jharkhand के लोग एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की शराब पी गए। यह आंकड़ा एक से सात मार्च तक का है। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग का आंकड़ा बताता है कि Jharkhand में एक से पाँच मार्च तक उनहत्तर करोड़, वहीं छः से सात मार्च के बीच सत्तर करोड़ की शराब बेची गई है। गौरतलब है कि होली के मौके पर दो दिन यानी छः और सात मार्च को मिलाकर कुल सत्तर करोड़ रुपए की शराब बिकी है। इनमें से छः मार्च को छब्बीस करोड़, वहीं सात मार्च को चौवालीस करोड़ रुपए की शराब बिकी। इन दो दिनों में Ranchi में सर्वाधिक बारह करोड़ रुपए की शराब की बिक्री हुई है। बता दें कि Ranchi में बर्ड फ्लू की वजह से चिकन और अंडों की बिक्री पर बैन था, लेकिन शराब की खपत पर इसका कोई असर नहीं हुआ है। Jharkhand में 15 मार्च तक बारिश की उम्मीद। Ranchi और आसपास के इलाके में 15 मार्च तक मौसम में उतार चढ़ाव जारी रहेगा। 9 मार्च की रात भी कहीं-कहीं छिटपुट बारिश हुई है। मौसम विभाग के अनुसार 10 व 11 मार्च को भी कई इलाके में बादल छाए रहेंगे व मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। जबकि 12 मार्च को दिन में मौसम में साफ रहेगा। वहीं 14 व 15 मार्च को एक बार फिर बादल छाए रहेंगे व कहीं-कहीं हल्की बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार अगले कुछ दिनों में तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है। इधर होली के दिन Ranchi और आसपास के इलाके में सुबह से बादल छाए रहे हैं। सोलर सिटी बनने की ओर जमशेदपुर। जमशेदपुर शहर सौर ऊर्जा की ओर बढ़ रहा है। जेरेडा के अधिकारियों ने बताया है कि अभी वहां सैंतीस मेगावाट का सौर ऊर्जा प्लांट प्रस्तावित है, जिसमें 2.2 मेगा का सौर ऊर्जा प्लांट सोनारी एयरपोर्ट में चालू हो चुका है। अन्य जगहों पर टाटा स्टील और टाटा पावर द्वारा सौर ऊर्जा प्लांट लगाया जा रहा है। बताया गया है कि टाटा स्थित जलाशयों में 9.8 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट लगाया जा रहा है।
वहीं डोमजोरी में टाटा पावर द्वारा 15 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट लगाया जा रहा है। यह जमशेदपुर का अब तक का सबसे बड़ा प्लांट होगा। दूसरी ओर टाटा मोटर्स परिसर में तीन मेगावाट का सोलर रूफटॉप प्लांट लगाया जा रहा है। शादी का वादा कर जबरन शारीरिक संबंध बना किया गर्भवती, केस दर्ज। गुमला की एक युवती ने जिला कोर्ट में लोहरदगा जिला के सेन्हा कुंदगढ़ी निवासी दानियल उरांव के विरुद्ध शादी का वादा कर जबरन शारीरिक संबंध व गर्भवती बनाने के आरोप में परिवाद दायर की है। दर्ज परिवाद में कहा है कि आरोपी दानियल पीड़िता का दूर का रिश्तेदार है, जो कभी कभी पीड़िता के घर आ जाता रहा है, फोन में बात करता था। 2 दिसंबर 2022 को दानियल सुबह पीड़िता को फोन कर बताया कि उसका भाई सीआरपीएफ में है, वह आज छुट्टी में घर आ रहा है, हम दोनों की शादी की बात फाइनल करेंगे। यह कहकर पीड़िता को अपने घर आने को कहने लगा। जब युवती उसके घर नहीं गई तो दानियल उसके घर उसे लेने के लिए आया। जहां युवती आने के लिए तैयार नहीं हुई तो उसे बहला फुसलाकर अपने घर ले गया। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बच्चों को इसी माह मिलेगी छात्रवृत्ति। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को इसी महीने मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति का भुगतान किया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। इसमें सबसे ज़्यादा नौवीं के पंद्रह हज़ार एक सौ उनचास छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति की राशि मिलेगी, जबकि सबसे कम बारहवीं के ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाएगा। बता दें, पहली से चौथी कक्षा के छात्र छात्राओं को पाँच सौ रुपये, वहीं पाँचवीं से छठी को एक हज़ार रुपये, सातवीं से दसवीं को पंद्रह सौ रुपये और ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए तेईस सौ रुपये छात्रवृत्ति के रूप में मिलेंगे। पहली से बारहवीं में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के उन सभी छात्र छात्राओं को जिन्हें अन्य कोई दूसरी छात्रवृत्ति नहीं मिल रही है, उन्हें मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाएगा। 24 मार्च को होने वाली मैट्रिक इंटर परीक्षा तिथि बदली। जैक बोर्ड द्वारा आयोजित की गई मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तिथियों में बड़ा बदलाव किया गया है। दरअसल 24 मार्च को होने वाली परीक्षा अब दूसरे दिन आयोजित की जाएगी। 24 मार्च को आदिवासियों के सबसे बड़े त्यौहार सरहुल का आयोजन होना है। उस दिन परीक्षा को लेकर छात्रों में असमंजस की स्थिति भी थी। वहीं विपक्ष ने भी इससे मुद्दा बना लिया था। जैक ने सरहुल के दिन 24 मार्च को होने वाली मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तिथि बदल दी है। मैट्रिक की 24 मार्च को होने वाली परीक्षा अब 25 मार्च व इंटर की परीक्षा 5 अप्रैल को होगी। 24 मार्च को मैट्रिक के गणित और इंटर के भूविज्ञान, व्यावसायिक अध्ययन और मनोविज्ञान की परीक्षा होनी थी। Jharkhand सरकार के सचिवालय में दिखी होली की खुमार। होली भले ही खत्म हो गई हो, मगर इसकी खुमार अभी गई नहीं है। यही वजह है कि होली के बाद सरकारी कार्यालय में कामकाज सामान्य होने में कई दिन लग जाते हैं। इस बार भी राज्य सरकार के सचिवालय में कुछ इसी तरह का नज़ारा दिख रहा है। होली की छुट्टी के बाद गुरुवार को भले ही नेपाल हाउस और Jharkhand मंत्रालय धुरवा स्थित सचिवालय खुल गए, मगर कर्मचारियों और पदाधिकारियों की उपस्थिति काफ़ी कम रही।
केंद्र का निर्देश 16 मार्च से पूरी क्षमता से उत्पादन करे पावर प्लांट। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय ने गर्मी के मौसम के दौरान बिजली की समुचित उपलब्धता सुनिश्चित करने के रणनीति तैयार की है। दिल्ली में केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने समीक्षा बैठक कर अप्रैल और मई के दौरान बिजली की बढ़ती मांग पूरी करने के विभिन्न पक्षों पर चर्चा की। बैठक में ही सभी पावर प्लांटों को निर्देश दिया गया कि कोयला आधारित बिजली संयंत्रों का रख रखाव पहले से कर लिया जाए ताकि बिजली की तंगी वाले समय में रख रखाव की जरूरत न पड़े। सभी आयातित कोयला आधारित प्लांट को धारा 11 के तहत निर्देश दिए जा चुके हैं कि वे 16 मार्च 2023 से पूरी क्षमता से काम चालू कर दे। आईएएस राजीव अरुण एक्का से शो काज की तैयारी। Jharkhand सरकार मुख्यमंत्री के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का शो काज करेगी। इनसे विशाल चौधरी के कार्यालय में कथित रूप से किए जा रहे सरकारी फाइलों के निष्पादन से संबंधित वीडियो पर स्पष्टीकरण पूछा जाएगा। कार्मिक विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। एक से दो दिनों में श्री एक्का को नोटिस भेजा जाएगा। मालूम हो कि वायरल वीडियो में दावा किया गया है कि श्री एक्का सरकारी फाइलों का निष्पादन बाहरी व्यक्ति के कार्यालय में कर रहे हैं। भाजपा नेताओं द्वारा वीडियो जारी करने के तुरंत बाद श्री एक्का को मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव के पद से हटाते हुए पंचायती राज विभाग में उनका तबादला कर दिया गया था। अब उनसे स्पष्टीकरण पूछकर आगे की कार्रवाई की जाएगी। सर्विस कोड उल्लंघन साबित होने की स्थिति में उनको दंडित भी किया जा सकता है। पूजा सिंघल सहित अन्य पर आरोप का गठन 23 मार्च को। खूंटी के मनरेगा योजना से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में निलंबित आईएएस पूजा सिंघल की गुरुवार को ईडी कोर्ट पेशी हुई। उनके अलावा सीए सुमन कुमार, बर्खास्त जूनियर इंजीनियर राम विनोद प्रसाद सिन्हा और खूंटी के तत्कालीन सहायक अभियंता शशि प्रकाश की पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ईडी कोर्ट में हुई। ईडी के विशेष न्यायाधीश प्रभात कुमार शर्मा की कोर्ट ने पूजा सिंघल, सुमन कुमार और शशि प्रकाश के आरोप गठन के बिंदु पर सुनवाई के लिए 23 मार्च की तिथि निर्धारित की है। इससे पूर्व 16 मार्च को पूजा सिंघल की डिस्चार्ज पिटीशन पर सुनवाई होनी है। वहीं राम विनोद प्रसाद सिन्हा के खिलाफ कोर्ट पूर्व में आरोप गठित कर चुकी है। शराब व्यापार से हटाई गई छत्तीसगढ़ की कंपनी। Jharkhand में शराब बेचने के लिए नियुक्त छत्तीसगढ़ सरकार की कंसल्टेंट कंपनी को Jharkhand सरकार ने हटा दिया है। उत्पाद एवं मद्य निषेध मंत्री जगरनाथ महतो ने विभाग के प्रस्ताव को अपनी सहमति दे दी। इसके अलावा मंत्री ने विभागीय अधिकारियों को राज्य में लागू नई उत्पाद नीति की समीक्षा के निर्देश दिए। इसके जरिए यह पता लगाया जाएगा कि नई उत्पाद नीति के तहत निर्धारित लक्ष्य के अनुरूप राजस्व की प्राप्ति क्यों नहीं हुई। राज्य में प्रभावी उत्पाद नीति 31 मार्च तक लागू है। ऐसे में इस माह के अंत तक आगे की नीति पर भी निर्णय लिया जाएगा।
पति की हत्या कर शव जलाया। Jharkhand के जमशेदपुर में महिला ने अपने पति की हत्या कर उसके शव को जलाने की कोशिश की है। पुलिस जब तक घटनास्थल पर पहुँची, मृतक का आधा शरीर जल चुका था। मृतक की पहचान अमरनाथ सिंह के रूप में हुई है। हत्यारोपी पत्नी का नाम मीरा चौधरी है। बता दें, मामला जमशेदपुर के उलीडीह थाना क्षेत्र अंतर्गत न्यू सुभाष कॉलोनी का है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक गुरुवार को न्यू सुभाष कॉलोनी में रहने वाले लोगों ने तेज बदबू महसूस की। लोगों ने जब उस घर में जाने का प्रयास किया तो महिला विरोध करने लगी। वह पड़ोसियों से भिड़ गई। अबीर खेलने गई लड़की का खेत में मिला शव। Jharkhand के गोड्डा जिला अंतर्गत महगामा थाना क्षेत्र के गोविंदपुर पहाड़ के पास सत्रह वर्षीय नाबालिग लड़की का शव मिला। प्रारंभिक जांच में पुलिस ने हत्या की आशंका व्यक्त की है। मृत लड़की का चेहरा बुरी तरह से कुचला हुआ था। प्राप्त जानकारी के मुताबिक लड़की होली वाले दिन सहेलियों के साथ अबीर खेलने की बात कहकर घर से निकली थी। जब देर शाम घर नहीं लौटी तो घर वालों फोन किया, लेकिन उसका फोन स्विच ऑफ आ रहा था। परिजनों ने लड़की को रात भर खोजा, लेकिन उसका पता नहीं चला। दूसरे दिन किसी ने शव मिलने की सूचना दी। भारत में तख्ता पलट की साजिश में विदेशी मदद ले रहे राहुल गांधी। Jharkhand में बीजेपी विधायक दल के नेता और प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कांग्रेस सांसद राहुल गांधी को लेकर बड़ा बयान दिया है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में भारत की मौजूदा सरकार की आलोचना करते हुए लोकतंत्र को खतरा बताने वाले राहुल गांधी की टिप्पणी पर पलटवार करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यह तख्ता पलट की साजिश के लिए विदेशी मदद लेने जैसा है। बाबूलाल मरांडी ने राहुल गांधी पर वंशवाद का आरोप लगाते हुए भी तीखा हमला बोला है। अभी कांग्रेस पार्टी की तरफ से इस पर प्रतिक्रिया नहीं आई है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.